Hello and welcome, this is Gautam and you are watching your favourite channel gautamlifegyan, जहां हम security सेफ्टी से जुड़ी हर एक नॉलेज को एक्सप्लोर करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं डिटेल में। तो आज का हमारा जो वीडियो एक डिमांडेबल वीडियो, उसको डिमांड किया है मिस्टर गुरबख्श सिंह ने और हमसे पूछा है types of fire pump के बारे में। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे types of fire pump कितने होते हैं। तो फ्रेंड्स, आपने आपके प्रीमाइसेस में कभी ना कभी Fire Drill की होगी या फिर देखी होगी। आपने देखा हो जैसे ही हम हैंड व्हील को ऑन करते हैं, फायर होस से काफ़ी अच्छा प्रेशर से पानी जनरेट होता है, वो पानी निकलता है। तो ये कैसे होता है, कौन है इसके पीछे? तो उसके पीछे आपका Fire Pump है जो इतनी कैपेसिटी से पानी को पुश कर रहा है, जनरेट कर रहा है। तो हमारे यहाँ पे एक संस्था है नेशनल बिल्डिंग कोड। ये नेशनल बिल्डिंग कोड का जितनी भी बिल्डिंग्स हमारे इंडिया में बनती हैं वहाँ पर कितने कैपेसिटी के Fire Pump लगाए जाएंगे डिसाइड करती है। तो मिनिमम रिक्वायरमेंट किसी बिल्डिंग के लिए जो है हम उस पर चर्चा करेंगे, बताएंगे। और कैपेसिटी तो अकॉर्डिंग टू बिल्डिंग बढ़ाई भी जा सकती है, ठीक है। इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, कभी-कभी पंप को डबल कर दिया जाता है, ठीक है, या फिर बड़े हाई कैपेसिटी वाले पंप भी इंस्टॉल किया जाता है। तो हम यहाँ मिनिमम की बात करेंगे, इतने तो कैपेसिटी वाले पंप इंस्टॉल होने ही चाहिए आपके प्रीमाइसेस में according to national building code. तो सबसे पहला जो आपको पंप देखने को मिलेगा आपके पंप रूम में वो होता है जोकी पंप। अब ये पंप जो है ना फ्रेंड्स, सबसे छोटा पंप होता है according to other family member of pump. आपके पंप रूम में जितने भी पंप लगे हैं उस पंप से सबसे छोटा पंप ये होता है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं स्मॉल पंप, ठीक है। अब ये जो पंप है ये चलता है इलेक्ट्रिक से, तो ये पंप कैसा है, इलेक्ट्रिकल ड्रिवन है। इसकी कैपेसिटी की बात करें तो जो minimum requirement according to NBC है वो है 180 लीटर पर मिनट, मतलब 180 लीटर पानी ये एक मिनट में सप्लाई करता है हाइड्रेंट लाइंस में। और ये कैसे ऑन होता है, कैसे ऑफ होता है, तो ये फ्रेंड्स ऑटो पे ऑन होता है और ऑटो he of हो जाता है। इसको किसी को मैनुअली जाके बंद वगैरह करने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो जो कि पंप जो होता है स्मॉल पंप है, इलेक्ट्रिकल ड्रिवन है, एक मिनट में 180 लीटर पानी सप्लाई करता है और खुद ही बंद होता है और खुद ही चालू हो जाता है, ठीक है। दूसरा जो पंप आपके प्रीमाइसेस में आपको मिलेगा वो है मेन हाइड्रेंट पंप।
कुछ लोग सिर्फ मेन पंप भी बोलते हैं, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। आपका ये जो पंप है आपके हाइड्रेंट लाइन से कनेक्टेड होता है, ठीक है। अब ये एज कंपेयर टू जोकी पंप काफ़ी होता है, साइज में क्या होता है, बिग होता है। ये भी इलेक्ट्रिकल ड्रिवन होता है। इसकी क्षमता की बात करें तो ये एक मिनट में 2280 लीटर पानी सप्लाई करता है, 2280 लीटर पानी सप्लाई करता है। और ये चालू कैसे होता है फ्रेंड्स, तो ये ऑटो चालू होता है, ऑटो ऑन, और इसको बंद करना पड़ता है फ्रेंड्स मैनुअली, ये खुद बंद नहीं होता है। तो जब भी आपका फायर हाइड्रेंट पंप चालू होगा तो आपको खुद जाके उसको बंद करना होगा। तो ये साइज में बिग होता है एज कंपेयर टू जोकी पंप, इलेक्ट्रिकल ड्रिवन होता है, 2280 लीटर पानी पर मिनट छोड़ता है और ऑटो में चालू होता है और मैनुअली जाके इसको बंद करना पड़ता है। तीसरा पंप है आपका स्प्रिंकलर, स्प्रिंकलर पंप। ये स्प्रिंकलर जो पंप जो होता है ये आपकी स्प्रिंकलर लाइन को चार्ज करता है। जो आपके यहाँ पे स्प्रिंक लाल कलर की पाइप आपने देखी हो जिस पर स्प्रिंकलर जुड़ लगा होता है, तो वो उस लाइन को ये आपका स्प्रिंकलर पंप चार्ज करता है। तो ये डिक्टो पंप यही पंप होता है जो यहाँ पर मेन पंप लगा होता है, same as compare to jockey pump. ये क्या होता है, साइज में बड़ा होता है, ये भी इलेक्ट्रिकल ड्रिवन होता है। इसकी भी क्षमता 2280 लीटर पर मिनट तय की गई है अकॉर्डिंग टू एनबीसी। ये भी ऑटो ऑन होगा और मैनुअली बंद होगा फ्रेंड्स। चौथा जो एकदम इंपॉर्टेंट पंप है वो है, अब मान लीजिए फ्रेंड्स आपका जोकी पंप फेल हो गया क्योंकि इलेक्ट्रिक से चल रहा है, इमरजेंसी में इलेक्ट्रिक सप्लाई कट कर दी जाती है या फिर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम वगैरह की वजह से, किसी भी वजह से फ्रेंड्स मान लीजिए आपके सारे पंप फेल कर गए, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, तो आप तो आपका चौथा जो तगड़ा बैकअप वो है आपका डीजल इंजन, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी फेल हो गई है तो आप यहाँ पर डीजल पंप क्या बैकअप में रखते हैं। तो ये भी आपके हाइड्रेंट पंप के इतना ही बड़ा होता है। इसकी जो साइज है 1.8 मीटर होती है। ये डीजल ड्रिवन होता है और इसकी क्षमता भी होती है 2280 एलपीएम और ये ऑटो ऑन हो जाता है। अगर ये सारे पंप जब फेल कर जाएंगे तो इसको चालू करने की जरूरत नहीं पड़ती है, ये खुद ही चालू हो जाएगा। और ये मैनुअली बंद होता है फ्रेंड्स, मैनुअली आपको जाके बंद करना पड़ेगा।
तो आपने देखा कि लास्ट में हम बात कर रहे हैं manually off on auto on off. तो ये फ्रेंड्स कैसे होता है, कैसे पंप को मालूम पड़ता है कि हमको चालू होना है? तो उसके लिए फ्रेंड्स एक प्रेशर स्विच आता है, नाम का डिवाइस आता है, जो कमांड देता है हमारे पंप को कि आपको चालू होना है। तो आइए जरा डिटेल में उसको भी थोड़ा समझ लेते हैं कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो। प्रेशर स्विच, प्रेशर स्विच है जो ये मीडियम है आपके पंप और हाइड्रेंट लाइन के बीच का। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखते हैं हाइड्रेंट लाइन, हाइड्रेंट लाइंस। आपका डिवाइस भी अभी हम लिखते हैं प्रेशर स्विच, उसके बाद आपका पंप। मैं डिवाइस यहाँ को ड्रॉ कर देता हूँ। ये आपका प्रेशर स्विच का डायग्राम है। यहाँ पर आपको दो लाइंस दिख जाएंगी, दो पैरामीटर्स दिख जाएंगे। पहला जो पैरामीटर उसको बोलते हैं रेंज, दूसरा जो पैरामीटर उसको बोलते हैं डिफरेंस। अब समझिए फ्रेंड्स, आपके प्रीमाइसेस में जो फायर हाइड्रेंट लाइन है वो पर्टिकुलर प्रेशर से चार्ज होती है। अब वो पर्टिकुलर प्रेशर क्या होगा फ्रेंड्स, वो डिपेंड करता है आपका Fire Pump रूम कितना नीचे है और आपकी बिल्डिंग की हाइट कितनी है। ये दो चीज़ों पर ये डिपेंड करता है। किसी अदर वीडियो में आपको डिटेल में समझा दूंगा उसका कैलकुलेशन वगैरह हम कैसे करते हैं। तो हम यहाँ एग्जांपल के लिए मान लेते हैं हमारे यहाँ पे जो बिल्डिंग है वहाँ पर जो हाइड्रेंट लाइन है सात के जी से चार्ज है। तो ये जो सात के जी है ये है रेंज, मतलब इतनी हमको रिक्वायरमेंट है, इतने से हमारी हाइड्रेंट लाइन चार्ज होती है। और ये है डिफरेंस। तो यहाँ हम जोकी पंप ले लेते हैं, ठीक है। जोकी पंप में एक स्विच लगा होगा, प्रेशर स्विच लगा होगा, उसका डिफरेंस हम सेट कर दे देते हैं हाफ के जी। अब समझिए, जैसे ही आपके फायर हाइड्रेंट लाइन में प्रेशर 6.5 केजी होगा, आपका जोकी पंप तुरंत स्टार्ट हो जाएगा और क्या करेगा, इस हाफ के जी प्रेशर को मेंटेन करेगा। जब ये प्रेशर मेंटेन हो जाएगा तो क्या होगा, जोकी पंप अपने आप ऑफ हो जाएगा। अब दूसरा समझिए, अब यही आपका रेंज है, ठीक है, सात के जी हमेशा आपका रेंज होगा, ये माना हुआ है, ठीक है। तो जैसे ही आपका प्रेशर हम मान लेते हैं दो के जी से कम हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर प्रेशर कितना हो गया, फाइव के जी। तो फाइव के जी जैसे ही प्रेशर हो जाएगा, क्या करेगा आपका मेन पंप उसको चार्ज करने के लिए चालू हो जाएगा। तो जो कि पंप हाफ के जी पे स्टार्ट हुआ है और ये दो के जी पे स्टार्ट हुआ है। तो ये कैसे हो रहा है फ्रेंड्स, ये आपके प्रेशर स्विच की वजह से हो रहा है, जो आपके हाइड्रेंट लाइन और आपके पंप लाइन को जोड़ता है। इसमें कितना प्रेशर है ये तुरंत इसको मालूम पड़ता है। फिर अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट वो आपके जोकी पंप को और उसके बाद फिर मेन पंप को कमांड देगा कि आप चालू हो जाइए, आपकी हाइड्रेंट लाइन में इतना प्रेशर कम हो गया है। तो ये प्रेशर स्विच वो डिवाइस है जो सब कुछ डिसाइड करता है। तो मुझे उम्मीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें और बेल आइकन को जरूर हिट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।